This news sponsored by Cummins College of Engineering for Women.
नमस्कार, स्वागत है आपका INBCN news पर। आज के टॉप ट्वेंटी में मैं हूं आपके साथ भाग्यश्री। संसदीय कार्य मंत्री किरेन रिजिजू ने बुधवार को बताया कि अठारहवीं लोकसभा का पहला सत्र चौबीस जून से शुरू होकर तीन जुलाई को समाप्त होगा। सत्र के पहले दिन नवनिर्वाचित सदस्य शपथ लेंगे। आंध्र प्रदेश के नए मुख्यमंत्री के रूप में चंद्रबाबू नायडू आज शपथ लेने जा रहे हैं। इसी बीच बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार उनके शपथ ग्रहण समारोह में शामिल नहीं होंगे। वहीं पीएम मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा हिस्सा लेंगे। मध्य प्रदेश के विदिशा की केमिकल फैक्ट्री में भीषण आग लगी। सुबह आग की लोगों को जानकारी मिली है। आठ से दस किलोमीटर दूर से काले धुएं का गुबार दिखाई दिया। जम्मू कश्मीर के कठुआ के हीरानगर में कल रात हुए आतंकी हमले के बाद तलाशी अभियान जारी है। दो आतंकवादियों में से एक को कल रात मुठभेड़ में मार गिराया गया। सुप्रीम कोर्ट आज दिल्ली में पानी की किल्लत से संबंधित मामले की सुनवाई करेगा। स्पेन के मेलोर्का द्वीप में मंगलवार को भारी बारिश के कारण बाढ़ आ गई। रोड पर पानी के ओवरफ्लो होने से पाल्मा डी मेलोर्का शहर में आना जाना बाधित हो गया। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की जमानत याचिका पर सोमवार को झारखंड हाईकोर्ट में सुनवाई हुई थी। अदालत में हेमंत सोरेन की ओर से वकील कपिल सिब्बल ने बहस पूरी कर ली थी। आज सुनवाई के दौरान ई डी की ओर से पक्ष रखा जाएगा। राहुल गांधी आज केरल के वायनाड का दौरा कर सकते हैं। लोकसभा चुनाव में इस क्षेत्र से भारी जीत हासिल की है। उन्होंने वायनाड लोकसभा सीट से सी पी आई उम्मीदवार एनी राजा को बड़े से हराया था। जम्मू कश्मीर के कठुआ के हीरानगर इलाके में गोलियों की आवाज सुनी गई। ग्रामीणों ने तुरंत इसकी सूचना पुलिस को दी है। इसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने एनकाउंटर में एक आतंकी को ढेर कर दिया है। ओडिशा में बीजेपी ने कनक वर्धन सिंह देव और प्रवती परिदा को डिप्टी सी एम बनाने का फैसला किया है। नीट परीक्षा में ग्रेस मार्क्स देने के मामले में एन टी ए के फैसले को चुनौती दी गई है। दिल्ली हाईकोर्ट में इस याचिका सुनवाई करेगा। उत्तर प्रदेश में लाखों राज्य कर्मचारियों को योगी आदित्यनाथ सरकार ने बड़ा तोहफा दिया है, जिसके तहत अब रिटायर होने के अगले दिन होने वाली वेतन वृद्धि का लाभ भी कर्मचारियों को मिल सकेगा। महाराष्ट्र के धाराशिव में बारिश के बाद लोगों ने बहते नीले पानी को देखा। बात जब फैली तो इसे देखने के लिए लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। अब इसका वीडियो वायरल हो गया है। महाराष्ट्र विधान परिषद चुनाव में उद्धव ठाकरे ने एक तरफा उम्मीदवार उतारा है। इस बात को लेकर महाविकास आघाड़ी में नाराजगी जताई जा रही है। एन सी पी एस पी के प्रमुख शरद पवार ने कहा कि मुझे उम्मीद है कि सरकार स्थिर रहेगी और वह देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के लिए कदम उठाएगी। राजनीति में मतभेद होते हैं, लेकिन अर्थव्यवस्था ठोस होनी चाहिए।
एन सी पी एस पी के प्रमुख शरद पवार ने कहा कि मुझे लग रहा था कि राम मंदिर चुनावी एजेंडा होगा और सत्तारूढ़ दल बी जे पी को वोट मिलेंगे, लेकिन हमारे देश के लोग काफी समझदार हैं। महाराष्ट्र में लोकसभा चुनाव के परिणामों के बाद विपक्ष के नेता विजय वडेट्टीवार ने दावा किया है कि महायुति के चालीस से अधिक विधायक महाविकास आघाड़ी यानी एम वी ए के संपर्क में है। शेयर बाजार ने ओपनिंग के एक घंटे से पहले ही नई ऐतिहासिक ऊंचाई छू ली है और NSE Nifty ने तेईस हजार चार सौ बीस दशमलव पैंतीस का नया रिकॉर्ड हाई बना लिया है। इसने अपने पहले के उच्चतम स्तर तेईस हजार चार सौ ग्यारह दशमलव नब्बे को पार कर लिया है। निर्मला सीतारमन लंबे समय से मोदी सरकार में वित्त मंत्रालय की कमान संभाल रही हैं। मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल में उन्हें महत्वपूर्ण मंत्रालय की जिम्मेदारी मिली है। सोनाक्षी सिन्हा इन दिनों खूब सुर्खियां बटोर रही हैं। इसकी वजह से लगभग सभी वाकिफ भी हो गए हैं। दावा किया जा रहा है कि सोनाक्षी सिन्हा अपने long time boyfriend Zaheer Iqbal संग शादी करने वाली है। ये थी आज की टॉप ट्वेंटी खबरें। खबरों का सिलसिला यही चलता रहेगा। आप देखते रहिए INBCN news. नमस्कार।